हेलो प्रेंस वेलकम टू मैं चैनल सेंपल क्रियेशन बा अनीता सिंग आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहे हूं अस्तर वाले कुर्ति के नेक को बिना फ्यूजिंग पेपर के बिना फैपरिक के बनाना तो बस आपको सिंपल से लाइनिंग कटिंग कर ले है दोनों के सेंटर को मिला लेना है और नेक की चोड़ाई आप अपने एक्कॉर्डिंग इसको सेट कर सकते हैं जो नेक बना हुआ होता है हमें उसी के एक्कॉर्डिंग रखना होता है बड़ थोड़ा बहुत शेप के एक्कॉर्डिंग आप अपर जस्ट कर सकते हैं तो य अब हमें left side नहीं लेना है, जो कुर्ती का आपका right side होगा, इस right side को, ठीक है, जैसे हम बैठे हैं, उसी position में right side जो है आपका, उसको आपको simply इस तरफ लेगाना है, तो आप में पर दुबारा बताती हूँ, यह वालो जो right side है, आपको इस तरफ खिसका देना है, उल्टी और वहाँ पर आपको neck के part को इस तरीके से रखना है, ठीक है, बहुत है simple है, कोई ज्यादा difficult नहीं है और बहुत आसान है इस तरीके से बनाना, बस कुछ बातों का दियान रखना होता है, अब बस यहाँ पर आपको टाके को पका करना है, और यह जो हमारा neck हमने ड्रॉ कर र और neck की shape के according stitch लगाना है, अब इस stitch लगाते वक्त आपको इतना ध्यान रखना है, कि जो आपकी main कूर्ती है, उसको आपको खींचना बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल आराम से, जैसे यह necker shape है, वैसे ही आपको stitch लगाना है, खींचा तानी बिल्कुल भी नहीं करनी है, अ थोड़ा सा आपको weird लगता है neck, टेडा मेडा लगता है, ठीक है, तो इसलिए center जरूर होना चाहिए neck का, तो बस इस तरीके से हमें stage लगानी है, अब जब का थोड़ा सा part रह जाएगा, वहाँ पर आपको ऊपर से दोनो parts को मिला लेना है neck की, जो भी आपने marking करी है, बिल्क जो ready made neck होते हैं बने वे, उनका एक side का part प्रेवर छोटा होता है, और दूसरी side का बड़ा हो जाता है, तो एक बार stitch करने से पहले, दोनों side के part को अच्छे से मिला होते हुए, चेक कर ले कि कोई छोटा बड़ा तो नहीं, आप इंची tape से measure कर सकते हैं, center line बना ले, और center line से दोनों side को check कर ले, तो उससे आपको पता लग जाएगो कौन सा part छोटा है, कौन सा part बड़ा है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर इसको ठीक कर लिया था पहले ही, और उसके बाद ही मैंने ये cutting करी है, तो अब इसको stitch करने के बाद, इसको हमें, यह जो हमारा कुर्ती का अस्तर वाला part है, उसको हमें cut कर लेना है, half inch fabric छोड़ती हुए, half inch से थोड़ा कम fabric हमें छोड़ना होता है, और cutting करने के बाद, हमें simply spin, जो हमारा round है, वहाँ पर हमें notch mark कर लेना है, तो notch mark करने से ही आपका, जब आप कुर्ती को पल देंगे, तो आपका shape अच्छे से बन पाएगा अगर आप इस पर notch नहीं लगाते हैं, तो आपका जो shape अच्छे से नहीं आएगा, ठीक है, तो cuts करना बहुत जरूरी होता है, तो अब इसको हमें wrong side पर पलट लेना है, यह मैंने ही आपर पलट लिया है, ठीक है, अब इसको मच्छे से set कर लेंगे, तो आप देख सकते हैं इसको पलटने के बाद हमें इसको iron कर लेना है, iron करने से यह अच्छे से bad जाएगा, तो मैंने इसको iron कर लिया, देख सकते हैं, बिल्कुल invisible stitch ही हमारी हो चुकी है, और कोई भी wasting paper की जोरत हमें यहां पर नहीं पड़ी है, मेरी और भी video है, उसका link मैंने आपको description box में दिया ह अब जाकर check out कर सकते हैं, वीडियो कैसा लगा मुझे comment box में comment करके जरूर बताना, और अभी तक channel को subscribe नहीं किया है, तो channel को subscribe कर ले, अभी के लिए thanks for watching